राम राम सभी को, welcome back to the channel. उम्मीद करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो ये है all new Tata Punch dot E V. इसके वेरिएंट की बात करें तो ये एडवेंचर वाला है लॉन्ग रेंज के अंदर। कार के अंदर आपको फाइव डिफरेंट कलर के ऑप्शन मिल जाते हैं। कार के अंदर दो ऐसी की देखने को मिल जाती है, रिमोट कंट्रोल की, जिसके अंदर आपको मिल जाता है लॉक और मिल जाता है अनलॉक। लॉक अनलॉक पे ऐसा कुछ साउंड करेगी। साउंड तभी करेगी जब आपका कोई डोर ओपन होगा या हुड ओपन होगा या फिर शायद से बूट ओपन होगा, तो आपको ऐसा बीप करके साउंड करेगा। अगर इनकेस अगर ये सब कुछ बंद है तो कार आप आराम से आपकी लॉक अनलॉक हो जाएगी। यहाँ बात करें तो यहाँ मिल जाता है आपको डायरेक्ट से कुछ लाइट चालू करने के लिए, जो आपके कनेक्टिंग डीआरएल है और आपके जो प्रोजेक्टर है उसको चालू करने के लिए, और यहाँ से इसको ऑफ कर सकते हैं। यहाँ से इसका आप बूट एक्सेस कर सकते हैं बटन को दबा के रखकर। फ्रंट से बात करें तो यहाँ टाटा का लोगो मिलता है। यहाँ मिल जाता है आपको चार्जिंग सॉकेट के लिए। इसके अंदर नीचे साइड में नंबर प्लेट के लिए प्लेसमेंट, स्केट प्लेट जो है ग्रे कलर के अंदर देखने मिलती है। इधर बात करें तो यहाँ पे इंडिकेटर लाइट देखने मिल जाती है जो एलईडी मिलती है, पूरी आपको कनेक्टिंग डीआरएल देखने मिलती है। जस्ट नीचे बात करें तो हाई और लो बीम के लिए प्रोजेक्टर मिल जाता है, फॉग लैम्प भी आपको एलईडी देखने के लिए मिल जाता है, तो ये काफ़ी प्लस पॉइंट है। यहाँ पे एयर फंक्शन के लिए देखने मिल जाता है प्रॉपर आपको। इस इधर बात करते हैं विंडशील्ड एरिया देख सकते हैं, ऐसा कुछ देखने मिलता है। ओ आर एम की बात करें देख सकते हैं यहाँ पे ग्लॉस देखने के लिए मिलता है। एक सौ नब्बे एम एम का यहाँ ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। फ्रंट में आपको डिस्क ब्रेक मिलता है, रियर के अंदर भी डिस्क ब्रेक मिलता है। इस कार के टायर व्हील की बात करें, साथ साथ टायर प्रोफाइल की बात करें तो टायर कुछ ऐसा देखने को मिलता है, one ninety five sixteen R sixteen, sixteen inch का आपको इस टाइप का एलो व्हील देखने को मिलता है। वैसे देखा जाए तो एलो व्हील नहीं है, इसके अंदर आपको व्हील कवर मिलता है और ये स्टील रिम के साथ मिलता है। तो इस टाइप से आपको डिज़ाइन दे रखी है जो व्हील कवर के अंदर से डिज़ाइन मिल जाती है। दूर से देखेंगे तो ये आपको एलो व्हील ही लगने वाले हैं। साइड क्लेडिंग देख सकते हैं, मैट फिनिश के अंदर देखने के लिए मिलती है कार की। बॉडी कलर आपको यहाँ डोर हैंडल देखने मिलते हैं। साइड के विंडोज़ एरिया कुछ इस टाइप से देखने मिलता है। पीछे की साइड में यहाँ पे आपको एंटीना देखने मिल जाता है। ओवरऑल कार का फ्रंट से ऐसा कुछ लुक देखने के लिए मिल जाता है। इधर चलते हैं अपन, वही सारी चीज़ें मिलती है। कार के अंदर आपको कीलेस एंट्री मिल जाती है, जैसे मैं चाबी जेब में रखता हूँ। प्रॉपर आपका डोर बंद होगा तो कार ऐसे लॉक हो जाएगी और ऐसे अनलॉक हो जाएगी बिना साउंड के। अगर इनकेस हल्का सा आपका डोर ओपन रह गया और फिर आप इसको लॉक अनलॉक करेंगे तो ऐसा कुछ साउंड करने वाली है। तो फ्रंट डोर की बात करें तो 90 डिग्री ओपन हो जाता है। ड्यूल टोन में आपको इंटीरियर देखने मिलेगा, यहाँ पे ब्लैक और यहाँ पे इसके अंदर लाइट ग्रीन देखने के लिए मिलता है। यहाँ पे मिल जाता है वन लीटर की बोतल रखने के लिए, अम्ब्रेला होल्डर के लिए मिल जाता है। कार के अंदर यहाँ स्पीकर की प्लेसमेंट मिल जाती है। यहाँ पे आपको इसके लीवर मिल जाता है जो ग्लॉस ब्लैक में मिलता है। इलेक्ट्रिक एडजस्ट करने के लिए मिल जाता है मिरर के लिए। यहाँ one touch run driver side मिलता है, बाकी नॉर्मल पीछे वाले विंडोज़ को लॉक करने के लिए मिल जाता है और ऐसे कुछ करके आप यहाँ पे की रख सकते हैं ईजिली। फ्रंट सीट की बात करें सिक्स वे एडजस्ट मिल जाती है, को पैसेंजर वाली है, सॉरी फ्रंट सीट जो है ये एट वे एडजस्ट मिलती है, को पैसेंजर वाली आपको सिक्स वे एडजस्ट मिलती है। सीटें जो हैं ये फैब्रिक मिलती है कुछ इस टाइप से, और देख सकते हैं अप करने के लिए, पीछे करने के लिए, रिक्लाइन करने के लिए एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाता है। तो ये एट वे एडजस्ट हो जाती है। यहाँ पे मिल जाता है इंजन स्टार्ट स्टॉप के लिए बटन। नीचे साइड में यहाँ पे प्रॉपर डेड पेडल मिल जाता है, हुड ओपन करने के लिए मिल जाता है आपको, ये सारी चीज़ें मिल जाती है इस साइड से।
यहाँ पे इसके अंदर थोड़ी चीज़ें आपको मिस आउट हो सकती है जो टॉप मॉडल में आती है, बट ये भी काफ़ी वैल्यू फॉर मनी रहने वाला है वेरिएंट, क्योंकि इसके अंदर सारी चीज़ें मिल जाती हैं, मोस्टली कुछ कुछ चीज़ें छोड़कर। यहाँ पे भी एसी वेंट पे आपको ग्लॉस ब्लैक का यूज़ करा गया। अब कार के अंदर बैठते हैं, फिर आगे बात करते हैं इसकी। तो कार के अंदर मैं बैठ चुका हूँ, कार का इंटीरियर देख सकते हैं कुछ इस टाइप से देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको ब्लैक, यहाँ पे आपको वुडन फिनिश देखने के लिए मिलती है, जैसे दिखा देता हूँ कुछ इस टाइप से। एसी वेंट्स पे यहाँ पे आपको ग्लॉस ब्लैक का यूज़ करा गया है, यहाँ पे इसके अंदर आपको लाइट ग्रीन कलर का यूज़ करा गया है। यहाँ पे मिल जाता है आपको एसी के कंट्रोल जो आपको पूरा टच पैड के अंदर मिलते हैं। ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है, सिंगल जोन एसी हीटर का दोनों काम करने वाला है। यहाँ पे आपको मैक्स इसके अंदर हीट का मिल जाता है, सर्कुलेशन मिलता है, यहाँ फ़ैन के ब्लोअर के लिए आपको स्पीड के लिए मिलता है, यहाँ पे टेम्परेचर सेट करने के लिए मिलता है, यहाँ पे इसको बूट ओपन करने के लिए मिलता है। यहाँ पे मिल जाता है इसके अंदर आपको हील्ड होल्ड के लिए, यहाँ से आप डायरेक्ट इसकी लाइट चालू कर सकते हैं। यहाँ से इसका आप डायरेक्ट इसका जो आगे से आपका जो ओपन होता है आपका जो चार्जिंग सॉकेट है वो यहाँ से ओपन कर सकते हैं, कार को यहाँ से लॉक कर सकते हैं। नीचे साइड में यहाँ ट्वेल्व वोल्ट का चार्जर लगाने के लिए मिल जाता है, टाइप ए मिल जाता है आपको, यहाँ पे स्पेस मिल जाता है फ़ोन रखने के लिए। यहाँ पे मिल जाता है आपको इसके अंदर जो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन है उसके लिए पार्किंग, रिवर्स, न्यूट्रल ड्राइव के लिए यहाँ पे दो मोड मिल जाते हैं। एक आपको मिलता है स्पोर्ट्स मोड जो आपको यहाँ पे भी इंडिकेट करेगा, एक आपको सिटी मोड मिलता है और एक आपको इसके अंदर इको मोड मिल जाता है। यहाँ पे इलेक्ट्रिक हैंड ब्रेक मिल जाता है ऑटो होल्ड के साथ में, छोटा सा स्पेस, यहाँ दो कप होल्डर मिल जाते हैं, यहाँ पे भी स्पेस, और ये जो है ये पूरा पियानो ब्लैक के अंदर मिलता है। तो ये काफ़ी अच्छा लगता है दूर से देखने के लिए, और कार के अंदर बैठेंगे तो काफ़ी आपको अच्छा लगेगा कि इस प्राइस पॉइंट के अंदर मेरे को क्या क्या मिल गया। इंटीरियर के अंदर कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं है, सब कुछ अच्छा खासा मिलता है। विंडशील्ड एरिया काफ़ी बड़े मिलते हैं जिससे आपको कैबिन के अंदर काफ़ी एरी फील होने वाला है। यहाँ बात करते हैं तो ओ आर वी में आपको मैनुअल एडजस्टेबल मिलता है, यहाँ आपको लाइट मिल जाती है। अब टाटा की हर गाड़ी के अंदर आपको एल ई डी मिल जाता है, जिसके कारण आपको कहीं यूँ होगा नहीं कि मैं आफ्टर मार्केट कुछ फिट कराऊँ। यहाँ से एयरबैग ऑन ऑफ करने के लिए यहाँ पे इंडिकेट करेगा आपको कि कौन सा ऑफ कर दिया है कि ऑन कर रखा है। यहाँ पे आपको माइक दे रखा है, इधर आपको टोल रिसीप्ट के लिए दे रखा है, इधर आपको वेंटी मिरर दे रखा है, रूफ कुछ ऐसी देखने के लिए मिल जाती है, यहाँ पे सीट बेल्ट के लिए मिल जाता है, एडजस्टेबल मिल जाता है। इधर बात करें तो ग्लव बॉक्स काफ़ी स्मूथ खुलता है, वैसे सॉफ्ट टच में, और यहाँ पे लाइट मिल जाती है कूल के साथ में, और यहाँ पे पार्शियल ट्रे मिल जाती है आपको रखने के लिए। स्टीयरिंग व्हील से बात करें तो ये आपको टू स्पोक स्टीयरिंग व्हील मिलता है। यहाँ पे आपको ग्लॉस ब्लैक का यूज़ करा है, डिजिटल आपको यहाँ टाटा का लोगो मिलता है। स्टीयरिंग व्हील की बात करें, टिल्ट और टेलीस्कोपिक नहीं मिलती बट टिल्ट मिल जाती है और काफ़ी हैवी है ये इसकी भी स्टीयरिंग। मुझे लगता था ओनली टाटा हैरियर की मिलती है जो ये है, इसकी भी काफ़ी हैवी मिल जाती है। इधर आपको पेडल शिफ्टर मिल जाता है जो रीजनरेटिव के लेवल के लिए काम आएंगे और साथ साथ लेवल चेंज करने के लिए, जैसे मैं इसको माइनस कर सकता हूँ, यहाँ से प्लस करूँगा तो देख सकते हैं इस आपको जो डिजिटल क्लस्टर के अंदर उसके अंदर शो होगा। तो ये तीन मिल जाते हैं इस टाइप से। जैसे इसको आप माइनस करेंगे तो आपकी रेंज भी थोड़ी ड्रेन हो जाएगी, और जैसे जैसे प्लस करेंगे तो देख सकते हैं वन फोर्टी मैं आपको वापस दिखा देता हूँ, अभी वन फोर्टी फाइव, हाँ ठीक है, वन फोर्टी फाइव शो हो रही है। जैसे आपको इसको टू पे लाएंगे वन फोर्टी थ्री, वन पे लाएंगे वन थर्टी नाइन और लास्ट पे लाएंगे वन थर्टी फाइव, तो चार आपको लेवल मिल जाता है इसके अंदर। हैंड ब्रेक के लिए मिल जाता है। डिजिटल आपको यहाँ पे इसके अंदर क्लस्टर यूज़ करा गया है जिसके अंदर मल्टीपल ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे भी पार्किंग पे वो देखने के लिए, इको मोड पे है तो उसके लिए देखने के लिए मिल जाता है। आ, बस एक सेकंड, हाँ ठीक है अब सही है। ऊपर साइड में यहाँ पे टाइम और आ, शायद से क्या प्रॉब्लम आ रही है, फटाफट इसको सही करते हैं। हाँ अब ठीक है। तो यहाँ टेम्परेचर देखने को मिलता है, रेंज देखने को मिलती है, कौन सा डोर ओपन है उसके लिए देखने को मिल जाएगा, टायर प्रेशर मॉनिटर, यहाँ स्पीड, आपको यहाँ पार्किंग देखने को मिल जाता है, टाइम देखने को मिल जाता है। इसके अंदर यहाँ पे आपको इसके अंदर एग्जैक्ट ऑडोमीटर के अंदर किलोमीटर देखने को मिलता है, क्रूज कंट्रोल के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको ट्रिप ए ट्रिप बी देखने के लिए मिल जाता है, ये सारी चीज़ें मिल जाती है। सीट बेल्ट वार्निंग देखने मिल जाता है, यहाँ पे फ्यूल के लेवल देखने मिलता है, मतलब फ्यूल के लेवल सॉरी बैटरी के परसेंटेज, ऐसे फुल पे होगी तो फुल, ई पे है तो ई। अभी इसके अंदर अड़तीस परसेंट ये चार्ज है तो यहाँ देखने मिलता है, उसकी रेंज आपको 135 मिल रही है। यहाँ टेम्परेचर देखने को मिलता है। इधर आपको ड्राइवर के लिए और आपको रीजनरेटिव के लिए यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है। यहाँ पे आपको देख सकते हैं सीट बेल्ट वार्निंग देखने को मिल जाएगी, सारी चीज़ें मिल जाती है। इधर मिल जाते हैं आपको फ्रंट वाइपर कंट्रोल, इधर मिल जाते हैं आपको मेन लाइट के कंट्रोल, यहाँ पे मिल जाता है आपको वॉइस कमांड देने के लिए, म्यूट के लिए, वॉल्यूम कम ज़्यादा चेंज करने के लिए, ब्लूटूथ कनेक्टिविटी के लिए, फ़ोन उठाने काटने के लिए मिल जाता है। इधर मिल जाता है आपको स्टार्ट स्टॉप के लिए बटन्स। और बात करें तो यहाँ मिल जाता है आपको सेवन इंच का टच स्क्रीन, जिसके अंदर Apple car play, Android Auto चला सकते हैं। कार के अंदर आपको चार स्पीकर, दो आपको ट्विटर प्रोवाइड करेंगे। इस इवेंट पर भी ग्लॉस देखने के लिए मिल जाता है। इसकी बात करें तो यहाँ से म्यूजिक्स में जा सकते हैं, वॉल्यूम कम ज़्यादा कर सकते हैं, होम पे जाने के लिए मिल जाता है, नोटिफिकेशन यूएसबी जिस पे चलाएंगे वो रेडियो के लिए मिल जाता है, ऑडियो सेटअप के लिए मिल जाता है। इसके अंदर फेवरेट करना है तो मल्टीपल इसके अंदर ऑप्शन मिल जाता है, जैसे साउंड डेमो के लिए मिल जाता है, फ़ोन पार्क असिस्ट के लिए, लोकेशन के लिए, my current location, phone setup के लिए सारी चीज़ें मिल जाती है। इसके अंदर आप, आप टेम्परेचर सेट करेंगे तो यहाँ पे आपको क्लाइमेट कंट्रोल मिल जाता है और यहाँ पे बाय हरमन की तरफ से ये टच स्क्रीन मिल जाती है। तो म्यूजिक सिस्टम काफ़ी आपको अच्छा मिल जाता है इसके अंदर। फ्रंट सीट की बात करें, इसको फटाफट एडजस्ट कर लेते हैं और यहाँ पे छोटे से आपको कॉइन्स वॉइन्स रखने के लिए स्पेस देता है। तो नी रूम अच्छा खासा, हेड रूम अच्छा खासा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फ्रंट में तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, थाई सपोर्ट भी अच्छा खासा मिल जाता है, साइड में ग्रिप भी इनफैक्ट अच्छी खासी मिल जाती है। तो ऐसा मुझे पर्सनली कोई प्रॉब्लम नहीं है इस वेरिएंट के अंदर। अब इसकी वारंटी की बात करने से पहले मैं बता देता हूँ इसकी फटाफट आपको इसके अंदर सेफ्टी वाइज फीचर्स क्या क्या मिलते हैं। वन बीप करने वाली कार 80 पे, 120 पे कार कंटिन्यू बीप करेगी। पंचर किट प्रोवाइड करेगा टाटा के तरफ से इसके अंदर, ये भी अच्छी बात है। पांचों पैसेंजर के लिए सीट बेल्ट, छः एयरबैग मिल जाते हैं आपको। इसके अंदर टायर प्रेशर मॉनिटर मिल जाएगा, चाइल्ड सीट अनोच पॉइंट मिल जाएगा, सीट बेल्ट वार्निंग मिल जाती है। ब्रेकिंग एंड ट्रैक्शन की बात करें तो कार के अंदर एबीएस मिलता है, ईबीडी मिलता है, brake assist, electronic stability program, hill hold, traction hold, hill descent control, इतनी सारी चीज़ें मिल जाती है इसके अंदर ब्रेकिंग वाइज। तो ये सारी चीज़ें आपको अच्छी मिल जाती है इस प्राइस पॉइंट्स के अंदर, इस प्राइस पॉइंट के अंदर। थोड़ा सा वो ऊपर नीचे हो जाता है, इंग्लिश की आदत नहीं है मुझे। उधर भी वही स्पेस मिलता है, वन लीटर की बोतल रखने के स्पीकर के लिए वहाँ मिल जाता है। ओवरऑल देख सकते हैं फ्रंट से ऐसा कुछ लुक कैबिन के अंदर। अब चलते हैं इसकी लास्ट रो के अंदर। तो पीछे वाली सीट पे मैं आ चुका हूँ। थाई सपोर्ट तो अच्छा खासा मिलता है, नी रूम भी अच्छा खासा मिल जाएगा। सीट मैंने ऑल पूरा पीछे कर रखा है, उसके बाद रिक्लाइन करने के बाद भी देख सकते हैं थोड़ा सा आपको नी रूम मिल जाता है। मेरी हाइट फाइव इलेवन, उसके बाद मैं चलाऊँगा तो मुझे इतना नी रूम आराम से मिलेगा। इसको हेडरूम अच्छा खासा मिलता है, यहाँ पे एयरबैग का लिखा हुआ मिल जाता है, ग्रैब हैंडल मिल जाता है हुक के साथ में, इधर भी ग्रैब हैंडल हुक के साथ में, रियर से डैशबोर्ड कुछ ऐसा देखने के लिए मिलता है। तो यहाँ पे मेरे साथ तीन जने बैठ सकते हैं। ये 90 डिग्री आपका डोर ओपन हो जाएगा पीछे वाला, यहाँ वन लीटर की बोतल रख सकते हैं, यहाँ पे स्पीकर रिप्लेसमेंट, ट्विटर रिप्लेसमेंट, कंट्रोल मिल जाते हैं, तो सारी चीज़ें मिल जाती है।
और बात करें तो यहाँ पे दो एडजस्टेबल हेडरेस्ट मिल जाते हैं। सीट के अंदर आपको सिक्सटी फोर्टी नहीं मिलता, बट एक साथ आप फोल्ड कर सकते हैं। तीनों पैसेंजर के लिए यहाँ सीट बेल्ट प्रोवाइड कराई गई है, ये भी अच्छी बात है। उधर भी स्पीकर, सारे कंट्रोल देखने के लिए मिलते हैं। यहाँ पे ना के बराबर इसके अंदर हम्प मिलता है तो तीन जने आराम से बैठ सकते हैं। और यहाँ पे चाइल्ड सीट के लिए नोच पॉइंट दे रखा है, इधर भी और इधर भी दे रखा है। तो पीछे की साइड में आराम से कंफर्टेबल ही हूँ। अब चलता हूँ इसके बूट की तरफ में। तो कार का रियल लुक कुछ ऐसा देखने मिलता है। अब यहाँ क्या क्या मिलता है, तो यहाँ मिल जाती है आपको जो डीआरएल है इसकी, ये आपको एलईडी मिलती है, बट मेन लाइट आपको इसके अंदर हेलोजन मिलती है, indicator light halogen, reverse light halogen, यहाँ पे हेलोजन सेटअप मिल जाता है। बस एलईडी है जो डीआरएल मिलती है। टाटा आपको इनसाइड लिखा हुआ मिल जाता है। पीछे साइड में नॉन फंक्शनल रिफ्लेक्टर मिल जाते हैं, दो दो पार्किंग सेंसर मिल जाते हैं। स्किड प्लेट जो है पीछे वाली, ये आपको ग्रे फिनिश में मिलती है। और कैमरे की प्लेसमेंट जो है यहाँ पे मिलती है। यहाँ पे एक राइनोसोर मिल जाता है आपको, वोकल लोकल का स्टिकर मिलता है। यहाँ पे इसके अंदर हाई स्टॉप लैंप मिल जाता है। इसका बूट एक्सेस करना है तो नीचे साइड में बटन दे रखा है, कुछ इस टाइप से एक्सेस कर सकते हैं। 366 लीटर का यहाँ बूट स्पेस मिल जाता है पंचर किट के साथ में। यहाँ पे इसके पूरा चार्जर ये सब कुछ देखने मिलता है। यहाँ वन के जी का वेट टाक सकते हैं, दोनों साइड में हुक मिलता है। पार्शियल टच चाहें तो आप लगवा सकते हैं टाटा के थ्रू, बट इसके अंदर नहीं मिलती है। यहाँ पे एक साथ फोल्ड करने के लिए आपको सीट मिल जाती है। तो पंचर किट मिल जाती है तो इसके अंदर आपको स्पेयर व्हील नहीं मिलता है। मैं आपको दिखा देता हूँ, नीचे के साइड में स्पेयर व्हील नहीं मिलता है, देख सकते हैं। पर आपको पाने वाने दूसरे खोलने के लिए तो प्रॉपर मिल जाते हैं। और ये काफ़ी हैवी है इसका चार्जर। और नीचे भी दिखा देता हूँ, बाद में कोई बोलेगा चार इसके अंदर स्पेयर व्हील मिलता है, तो स्पेयर व्हील नहीं मिलता इसके अंदर। यहाँ पे हैंडल दे रखा है, नंबर प्लेट की लाइट जो है ये भी एलईडी मिलती है और हाइड्रोलिक मिल जाते हैं। सो करते हैं बंद। तो बंद होने के बाद कुछ ऐसा देखने मिलता है। और कार का ओवरऑल इधर से भी कुछ ऐसा लुक, विंडोज़ एरिया देख सकते हैं, काफ़ी यूज मिल जाते हैं आपको। इधर से इस कार का लुक पूरा ओवरऑल ऐसा कुछ देखने मिलता है। हुड ओपन करते हैं, फिर इसके इंजन की बात करते हैं और बैटरी की बात करते हैं। इंजन भी कुछ ऐसा देखने मिलता है, ऊपर साइड में इंसुलेशन मिल जाता है। इलेक्ट्रिक इसके अंदर वैसे इंसुलेशन की जरूरत नहीं है, पर दे रखा है टाटा की तरफ से, तो ये और अच्छी बात है। यहाँ डॉट ईवी लिखा हुआ मिल जाता है। इसके अंदर जो बैटरी मिलती है मिलती है थर्टी फाइव किलो वाट की लिथियम आयन वाली जो बैटरी प्लेस्ड है अंडर फ्लोर पैनल के अंदर। इसके अंदर इलेक्ट्रिक मोटर मिलती है, वन परमानेंट मैनेजमेंट सिंक्रोनाइज वाली मोटर मिल जाती है। इसकी बात करें तो ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाता है पैडल शिफ्टर के साथ में, जो रीजनरेटिव के काम आएगा। फ्रंट व्हील ड्राइव मिल जाती है। ड्राइविंग रेंज की बात करें तो चार सौ इक्कीस किलोमीटर की मिल जाती है। प्रोड्यूस करती है पावर एक सौ इक्कीस बी एच पी। टॉर्क की बात करें तो एक सौ नब्बे न्यूटन मीटर टॉर्क प्रोड्यूस करती है। फ्यूल टाइप की बात करें तो इलेक्ट्रिक मिल जाती है, जो zero to hundred nine point five second के अंदर पकड़ लेती है स्पीड। इसका हुड बंद करते हैं, फिर कार की एक्स शोरूम प्राइस की बात करते हैं। तो यहाँ पे लगा सकते हैं आप फास्ट चार्जर भी, नॉर्मल चार्जर जो कार के साथ आता है वो भी लगा सकते हैं। इस कार की अगर बात करें, फास्ट चार्जर आप परचेस करते हैं, जब कार परचेस करें तो पचास हज़ार देने पड़ेंगे। अगर बाद में आप परचेस करेंगे तो आपको पैंसठ हज़ार रुपये देने पड़ेंगे। तो मेरा मानना यही है जब गाड़ी परचेस करें तभी आप इसको परचेस कर लें, क्योंकि आपको पंद्रह हज़ार इंस्टॉलेशन के बच जाएंगे। अब इस वेरिएंट की अगर एक्स शोरूम प्राइस की बात करूँ तो Tata Punch dot E V adventure long range की वाइट कलर के साथ में, तो इसकी एक्स शोरूम प्राइस मिलती है आपको twelve lakh ninety nine thousand ex showroom Jaipur Rajasthan के अंदर। अगर आप सभी को वीडियो अच्छी लगे इसे लाइक करें, शेयर करें, चैनल पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें।